नमस्कार, मैं Dr.Swati S.Mishra आज अपने चैनल Swats Passion पे जो इम्पोर्टेंट थ्योरी लेके आई हूँ वो है Suicide theory Durkheim की। Durkheim की आपने बहुत सारी थ्योरी पढ़ी है या आप आगे पढ़ेंगे। Durkheim जो है उन्हें ग्रैंडफादर ऑफ sociology माना जाता है, मतलब उन्होंने इतने काम किए हैं कि इतने समय बाद भी हम Durkheim को पढ़ते हैं। वैसे जितने भी क्लासिकल सोशियोलॉजिस्ट हैं, Auguste Comte, Spencer, Durkheim, Marx, इन सभी को हम कंटिन्यूस पढ़ते हैं, क्वेश्चंस भी कंटिन्यूस आते हैं। थोड़ा क्वेश्चन का पैटर्न अलग हो रहा है, बट वो तभी हम सॉल्व कर पाएंगे जब हम उनकी थ्योरीज को समझेंगे। Durkheim ने social fact, division of labour, religion, suicide theory, बहुत सारे थ्योरीज दिए हैं। आज जिस थ्योरी को हमें पढ़ना है वो है Suicide theory. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक शेयर एंड कमेंट करते रहिए। स्टार्ट करते हैं आज Durkheim की suicide theory. ओके, यस। <clears throat> सबसे पहले मैं आपको बहुत डिटेल में यहाँ पर Durkheim की थ्योरी को बताऊंगी। मे, मेरे ख्याल से इस थ्योरी को पढ़ने के बाद से आपके सारे जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। सोर्सेज मैंने कई जगह से आ, नोट्स को कवर करने की कोशिश की है, जिसमें मैंने नितिन सांगवान की किताब को भी आ, एक आधार बनाया है और बहुत सारे ऑनलाइन जो कंटेंट अवेलेबल हैं उनको भी मैंने आधार बना करके ये नोट्स आपके लिए रेडी किए हैं। स्टार्ट करते हैं ये वाली थ्योरी। उसमें आपको सबसे पहले देखना है कि जो emile durkheim है वो फ्रेंच फिलोसफर हैं। ये हम सभी जानते हैं कि he was a French philosopher and he was born in 15 April 1858। Durkheim acknowledged Comte as his master. Durkheim Comte को अपना मास्टर मानते थे। On a sociological perspective, when Comte and Spencer was considered as the founding father of sociology, Durkheim is considered as the grandfather and the systematic approach to study the society began with him. कहा जाता है कि जैसे ऑगस्ट कॉम्ट हुए, स्पेंसर हुए, ये फाउंडिंग फादर्स हैं सोशियोलॉजी के। इन्होंने समाजशास्त्र जैसे विषय को जन्म दिया, पर ऐसे विषय को आगे बढ़ाने का काम, ऐसे विषय को एक महत्व देने का काम, एक इम्पॉर्टेंट एक एक इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट के रूप में सोसाइटी में एस्टैब्लिश करने का काम Durkheim जैसे सोशियोलॉजिस्ट ने किया है। इन्होंने जो सिस्टमैटिक स्टडी की बात होती है ना, हम कोई चीज़ पढ़ते हैं और कोई चीज़ व्यवस्थित तरीके से पढ़ते हैं, तो जो सिस्टमैटिक सिस्टम है सोशियोलॉजी का, उसको प्रोवाइड करने का काम Durkheim जैसे एमिनेंट स्कॉलर ने किया है। Durkheim theories of suicide is related in various ways to his study of the division of labor. जब हम Durkheim के सोशल फैक्ट के मैटर को पढ़ेंगे, जब हम durkheim के डिवीजन ऑफ लेबर को पढ़ेंगे, तो उससे ही कोरिलेट करती हुई ये suicide theory है। And Durkheim has established the view that there are no society in which suicide does not occur. इन्होंने कहा कि कोई भी ऐसा समाज दुनिया का, ठीक है, आप कोई भी दुनिया का ऐसा समाज ले लीजिए जहां पर सुसाइड जैसे अटेम्प्ट न होते हों। मतलब कि हर एक सोसाइटी में, चाहे वो प्रिमिटिव सोसाइटी रहा हो, प्रिमिटिव सोसाइटी की तो बात हम बाद में करते हैं, वो मॉडर्न सोसाइटी है, वेस्टर्न सोसाइटी है, रूरल सोशियोलॉजी सोसाइटीज है, यूथ की सोसाइटीज है, मैरिड की सोसाइटीज है, आदमी की सोसाइटीज है, रिलीजन के कंटेक्स्ट में हम अगर बात करें, किसी भी तरह का समाज है तो वहां पर सुसाइड होते हैं। ये फैक्ट, सोशल फैक्ट एक है जो हमें दिखाई देता है। एंड इन्होंने suicide theory को जब इन्होंने, मतलब इन्होंने अपनी किताब में जब शुरू किया तो इन्होंने पहले तो जो प्रीवियस स्टडी था उसको रिजेक्ट किया। मतलब जब देखिए, जब हम अपने रिसर्च स्कॉलर्स को भेजते हैं या जब हम रिसर्च करवाते हैं तो स्टार्टिंग के जो सिक्स मंथ होते हैं ना, उनको छोड़ दिया जाता है कि आप जाइए रिव्यूज करके लाइए। मतलब आपके जो भी आ, आ, वो है टॉपिक है उससे रिलेटेड रिव्यू करिए, मतलब कि इससे पहले कितने कितने लोगों ने काम किया है इस पे। जब आप रिव्यू करके ले आएंगे तभी तो आपको पता चलेगा ना कि इस टॉपिक पे इन्होंने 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 बहुत लोगों ने काम किया है और अब ये काम नहीं हुआ है। फिर आपको रिसर्च गैप पता चलेगा, you easily identify the research gap. और जब आपको रिसर्च गैप पता चलता है तब आप अपने काम को आगे बढ़ाते हैं। इस तरह से रिसर्च के काम होते हैं। आप लोग में से कोई भी अगर स्टार्ट कर रहा है पीएचडी का काम तो आपको ऐसे ही आगे बढ़ना होगा। durkheim ने भी यही किया। durkheim ने पहले जो प्रीवियस स्टडीज थे, प्रीवियस थ्योरीज थी, उनको पढ़ा, उनको फिर रिजेक्ट किया। एंड उनकी जो वर्क है वो मोनोग्राफिक स्टडीज है। मोनोग्राफिक स्टडीज क्या होता है कि किसी एक टॉपिक पे हम स्पेशल जब काम करते हैं, that is called monographic studies. और इन्होंने मोनोग्राफिक स्टडीज करके uh, अपने इस suicide theory को दिया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा होगा। रेमंड एरे, रेमंड एरे का इसलिए नाम मैं यहाँ पर ले रही हूँ कि रेमंड एरे ने पूरा durkheim के जो बुक थी लास्ट सुसाइड, उस पर पूरा एक स्टडी किया है और एक कहा जाता है रिव्यू देना। उन्होंने कहा कि अपने suicide theory को उन्होंने तीन बेसिस पे क्लियर किया। मतलब रेमंड एरे ये बात करते हैं कि durkheim की जब आप लास्ट सुसाइड बुक पढ़ेंगे या आप उनके suicide theory को जानने की और समझने की कोशिश करेंगे तो आप देखेंगे कि durkheim ने तीन आधारों पे काम किया, तीन बेसिस पे काम किया है। सबसे पहले उन्होंने सुसाइड की परिभाषा बताई है, आत्महत्या की परिभाषा, डेफिनेशन ऑफ सुसाइड।
सेकंड काम में इन्होंने क्या किया है कि रिजेक्शन ऑफ प्रीवियस स्टडीज और previous theories related to suicide, आत्महत्या से संबंधित जो भी पूर्व के सिद्धांत हैं उसको उन्होंने रिजेक्ट किया है। और थर्ड में क्या काम किया है कि इन्होंने सुसाइड के टाइप्स पे बात की है, प्रकारों पे बात की है। सोचिए ऐसे ऐसे मुद्दे भी सोशियोलॉजिस्ट पढ़ते और पढ़ाते हैं। हम सोशियोलॉजी को समझते ना कि बहुत उसका नैरो है, पर आप आज के संदर्भ में बता रही हूँ कि सोशल साइंसेज में अगर सोशियोलॉजी की बात की जाए तो अब ब्रॉड कंसेप्ट होते जा रहा है। मतलब हम ऑलमोस्ट इंटरडिसिप्लिनरी जब कंसेप्ट जन्म लिया है जब से, तब से सुसाइड, सॉरी सोशियोलॉजी का जो एरिया है वो बहुत वास्ट होते जा रहा है। और ये तो बहुत पहले की बात है। तो सुसाइड जैसे जो संगीन मामले हैं उस पे सोशियोलॉजिकल एनालिसिस करना, that is a सच में सैल्यूट वाली बात है जो दुर्खीम ने किया है। तो उस अब मैं बताती हूँ कि प्रीवियस स्टडीज क्या थी और उसको किस तरह से डरखाइम ने रिजेक्ट किया है। ये मेरे फोटो से ऐसे, एक मिनट ऐसे, ओके। अब आगे बढ़ते हैं तो rejection of previous studies, okay, rejection of previous studies. पहले के थ्योरीज क्या था, तो Durkheim in his classical study of La Suicide, देखिए ला सुसाइड इनकी क्लासिकल स्टडी, ये बुक का नाम है जो 1897 में पब्लिश्ड हुआ है। इसमें इन्होंने बताया है कि वो जब पहले <clears throat> पहले की स्टडीज किए तो उन्होंने उसमें पाया कि कुछ लोग आत्महत्या को साइकोपैथेटिक फैक्टर मानते थे, कुछ लोग हेरिडिटरी फैक्टर मानते थे, कुछ का कहना था कि suicide is due to climatic और पॉवर्टी रीजन, कुछ कहते थे कि unhappy love is the cause of suicide या और personal factor is also responsible for the suicide. ये लोग पहले लोग ऐसा मानते थे, ठीक है, कि कुछ लोग का कहना था कि जो आत्महत्या है वो और इन इन कारणों से है। डरखाइम ने कहा कि नहीं, आत्महत्या के पीछे न तो मनोरोग है, मतलब साइकोपैथेटिक फैक्टर नहीं है, न ही कोई अनुवांशिक कारक है, हेरिडिटरी कैरेक्टर, न ही कोई जलवायु, न ही गरीबी, न ही कुछ ऐसे प्रेम जो असफल है, और न ही कोई व्यक्तिगत कारण, ठीक है, पर्सनल फैक्टर, ये कुछ भी सुसाइड के पीछे कारण नहीं है। फिर आप सोचोगे आखिर कारण क्या है। तब दुर्खीम बोलते हैं कि सुसाइड जो है वो सोशल फैक्टर है। आगे बताते हैं, according to Durkheim suicide is not an individual act nor a personal action. जो सुसाइड है वो कोई इंडिविजुअल एक्ट नहीं है, कोई पर्सनल एक्शन नहीं है।
It is caused by some power which is over and above the individual और सुपर इंडिविजुअल। कोई ऐसी शक्ति है, एक ऐसा पावर है जो इस इंडिविजुअल से भी ऊपर है, क्योंकि durkheim हमेशा सोसाइटी को सबसे ऊपर मानते थे। बात हमेशा से डिबेट की रही है कि इंडिविजुअल इंपॉर्टेंट है और सोसाइटी इंपॉर्टेंट है। durkheim ने, जब आप, मैंने वीडियो डाला है सोशियोलॉजी ऑफ रिलीजन पे, रिलीजन के उत्पत्ति में भी समाज को ये महत्वपूर्ण मानते हैं कि समाज ही, अ, उत्तरदायी कारक है धर्म की उत्पत्ति के पीछे। इसी तरह उन्होंने कहा कि सुसाइड जो है ये कोई इंडिविजुअल अटेम्प्ट नहीं है, it is the cause of social society, समाज के कारण ही ऐसे प्रयास होते हैं। He viewed all classes of death resulting directly or indirectly from the positive or negative acts of the victim itself who knows the result they provide. देखिए यही डेफिनेशन इन्होंने सुसाइड का दिया है, मैंने आगे भी लिखा है, आगे भी इसको लिखा है, यही डेफिनेशन है सुसाइड का। उन्होंने बताया कि सुसाइड क्या है, तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फ्रॉम द पॉजिटिव और negative acts of the victims itself who knows the result they produce, कि आखिर क्या परिणाम निकल रहा है उसके बारे, बारे में विक्टिम्स पहले से ही जानना, ये सुसाइड होता है। ठीक है, आगे आपको और क्लियरली मैं एक्सप्लेन करूंगी। <clears throat> Analyzing the data from the different countries, races, he concluded that the factors like race, hereditary and climate do not produce consistent explanation. इन्होंने बहुत, अ, जगह, बहुत देशों का अध्ययन किया durkheim ने, बहुत सारी प्रजातियों का अध्ययन किया, बहुत सारे कारकों का अध्ययन किया, प्रजाति का अध्ययन किया, अनुवांशिकता का अध्ययन किया, जलवायु का अध्ययन किया, और अंत में इन्होंने कहा कि नहीं, ये सब कारक सुसाइड के पीछे नहीं है। इन्होंने तर्क क्या दिया, क्या एक्सप्लेनेशन दिया, क्या रीजन दिया इसके पीछे कि if temperature were a cause, अगर टेम्परेचर कारक होता, जैसे इससे पहले थ्योरीज आई थी कि गर्म देशों में आत्महत्याएं की दर अधिक होती हैं, ठंडे देशों में ये अलग, मतलब ऐसे इस तरह करके जब आप क्रिमिनोलॉजी पढ़ेंगे तो उसमें अलग-अलग आप थ्योरीज देखेंगे। तो इन्होंने कहा कि if temperature were a cause, जो अगर टेम्परेचर कारक होता तो warmer countries and colder countries were expected to have different suicide rate. तब हमें गर्म देशों में और ठंडे देशों में जो, अ, सुसाइड रेट है वो ऑलमोस्ट एक हमें दिखना, दिख, मतलब ऐसा होना चाहिए दोनों वार्मर कंट्रीज में भी और, अ, मतलब warmer countries and colder countries were expected to have, मतलब दोनों स्थानों पर सुसाइड रेट अलग-अलग होना चाहिए, होना चाहिए ना, डिफरेंट रेट्स होना चाहिए। अगर टेम्परेचर कारक है, कहा जाता है कि अगर बढ़ा हुआ टेम्परेचर है तो सुसाइड ज़्यादा होंगे, अ, ऐसे जगहों पे जहाँ टेम्परेचर कम है वहाँ पर सुसाइड कम होंगे। अगर यही कारक होता तो गर्म देशों में और ठंडे देशों में दोनों में सुसाइड रेट्स अलग-अलग होने चाहिए। Similarly if the mental illness were a cause, अगर हमारा मानसिक जो असंतुलन है वो कारण होता सुसाइड का, then there has some relations of suicide rates with illness coincidences, but such causes relations can not be established. पर इस तरह का कॉजल रिलेशन मुझे नहीं दिखा। ऐसा durkheim कहते हैं कि जब मैंने स्टडी किया बहुत सारे देशों में जाके, बहुत सारी प्रजातियों पे जाके, बहुत सारी अनुवांशिकता की इतिहास को उठा करके बहुत सारी चीज़ों को मैंने देखा, पर मुझे इस तरह के कॉजल रिलेशंस नहीं दिखाई दिए। ओके, अब देखिए सुसाइड को वो डिफाइन कैसे करते हैं ये भी हमें जानना है क्योंकि आपको एग्जाम में लिखना है। According to Durkheim suicide refers to every case of death. याद रखिएगा, इसको रट लीजिए, रट करके याद करिएगा क्योंकि हम, हमें कभी-कभी टेक्निकल लैंग्वेजेस का भी इस्तेमाल करना जरूरी होता है ना। इन्होंने कहा कि every cases of death resulting directly और indirectly from the positive और negative death performed by the victim himself and which strives, uh, to produce this result. It is clear from the definition of Durkheim that suicide is a conscious act and the person concerned is fully aware of its consequences. उन्होंने बताया कि जो सुसाइड है वो एक कॉन्शियस एक्ट है, मतलब ये जो व्यक्ति है वो चूंकि इसके परिणामों को जानता है कि अगर मैं ऐसा करूंगी, करूंगा तो मेरे साथ ऐसा होगा, मैं ऐसा करूंगा तो मेरे साथ ऐसा होगा। तो इस तरह का ये एक कॉन्शियस एक्ट है, एक चेतना के द्वारा किया गया ये एक्ट है जिसमें पहले से ही व्यक्ति जान रहा है कि इसका परिणाम क्या निकलेगा। इसको सुसाइड कहते हैं। डेथ में तो हमें नहीं पता रहता है ना, नेचुरल डेथ जो होती है उसमें तो हमें नहीं पता रहता है कि हम अब आगे मरेंगे कि जिएंगे कि क्या होगा। पर सुसाइड में जो विक्टिम्स होता है, जो अटेम्प्ट करने वाला होता है, वो इसके परिणामों को जानता है। अब उन्होंने जो स्टडी किया सुसाइड का, उसके पीछे उनको उनके दो पर्पसेस थे। Durkheim used a number of statistical records to establish his theory that suicide is also a social fact. इन्होंने बहुत सारे स्टैटिस्टिकल रिकॉर्ड्स निकाले, मतलब जो सुसाइड होते थे इनके स्टडी के पहले जो सुसाइड होते थे उसके बहुत सारे स्टैटिस्टिकल रिकॉर्ड्स निकाले, और रिकॉर्ड निकालने के बाद इन्होंने एक कंक्लूजन दिया कि सुसाइड एक सोशल फैक्ट है। Okay, As Abraham and Morgan have pointed out that Durkheim made use of statistical method for two primary reason. इन्होंने दो तरह के, दो कारणों से इस स्टैटिस्टिकल मेथड्स को खंगालने की कोशिश की। किस लिए? To ref-, to refuse pre existing theory, जो पहले के एग्जिस्टिंग थ्योरी है उनको तो मुझे रिजेक्ट कर देना है, क्योंकि वो सारी एग्जिस्टिंग थ्योरी क्या बोलती है कि सुसाइड जो है वो साइकोपैथेटिक फैक्टर की वजह से है, सुसाइड क्लाइमेटिक फैक्टर की वजह से है, सुसाइड अनहैप्पी लव की वजह से है, और ये सा-, सारी चीज़ें बोलती थी। पर इनको, इन्होंने ये थ्योरी इसलिए दी कि पहले तो इन्हें रिजेक्ट कर देना है जो प्री एग्जिस्टिंग थ्योरीज है, and to support with empirical evidences his own sociological explanation of suicide. और उन्होंने कुछ एम्पिरिकल एविडेंसेस शो किए। एम्पिरिकल मतलब कि अनुभवाश्रित जन्य जिसको कहा जाता है, खुद से अनुभव किया गया। तो चूंकि इन्होंने स्टैटिस्टिकल डेटा निकाला था, फील्ड वर्क किया था, और उससे जो डेटा उन्होंने प्राप्त किया उससे इन्होंने सुसाइड को एक सोशियोलॉजिकल, अ, फैक्ट के रूप में लाने की कोशिश की। ओके, आगे बढ़ते हैं। Having defined the phenomenon, uh, phenomenon, Durkheim dismisses the psychological explanation. ठीक है, इन्होंने साइकोलॉजिकल एक्सप्लेनेशन को बिल्कुल से डिमोलिश कर दिया, खत्म कर दिया कि सुसाइड के पीछे साइकोलॉजिकल फिनोमिना ये नहीं सही है। Many doctors and psychologists developed the theory that majority of people who take their own life are in pathological state. But Durkheim emphasized that the force which determines the suicide is not psychological but social. It's important line. इन्होंने कहा कि इससे पहले बहुत सारे डॉक्टर्स और जितने साइकोलॉजिस्ट थे उन्होंने कहा था कि जो सुसाइड अटेम्प्ट हो रहे हैं it is due to psychological, uh, pressure, कहीं ना कहीं से जो विक्टिम्स है उसकी साइकोलॉजी में कोई प्रॉब्लम है, कुछ साइकोलॉजिकल, uh, प्रॉब्लम्स है उसको। बट इन्होंने कहा कि नहीं, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम नहीं है, ये सोशल प्रॉब्लम है, suicide is a social problem. इन्होंने ये बताया, अ, कि psy-, suicide is not a psychological but social. He conclude that suicide is the result of social disorganization or lack of social integration or social solidarity. Please underline this important line. इन्होंने कहा कि सुसाइड जो है वो सोशल डिसऑर्गेनाइजेशन की वजह से है, सामाजिक जब विखंडन हो रहा है उसकी वजह से है, सोशल इंटीग्रेशन जो एकीकरण की, अ, नीति है समाज में कि किस तरह से सामाजिक एकीकरण होता है उसकी कमी की वजह से, और सोशल सॉलिडारिटी सामाजिक एकता की कमी की वजह से हमें ऐसी चीजें देखने को मिलती हैं।
आगे बढ़ते हैं, ये पूछा जाता है बहुत ज़्यादा एग्जाम में कि इनकी मेथोडोलॉजी क्या थी, ठीक है। इन्होंने जो सुसाइड स्टडी किया उसमें इनकी मेथोडोलॉजी क्या थी, तो इन्होंने मल्टीवेरिएट एनालिसिस पे काम किया था। इसको प्लीज़ याद कर लीजिएगा, कभी-कभी एग्जाम में मे बी पूछ सकता है। तो ही undertook the multivariate analysis to establish the relationship between the rates of suicide and social factors, ठीक है। अब मल्टीवेरिएट एनालिसिस क्या होता है, अ, इन्होंने एक नया, अ, एक तरह से देखा जाए तो एक, अ, रिसर्च में सोशियोलॉजिकल मेथड दे दिया है ना, एक, एक तरीका। जैसे हम लोग रिसर्च मेथोडोलॉजी पढ़ते हैं ना, रिसर्च मेथोडोलॉजी में बहुत सारे मेथड्स को हम लोग पढ़ते हैं, case study method, <clears throat> qualitative method, quantitative method, बहुत सारे मेथड्स को हम पढ़ते हैं। उसी तरह इन्होंने मल्टीवेरिएट एनालिसिस दे दिया। इसमें क्या होता है कि इसमें दुर्खीम ने क्या किया कि मल्टीपल इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स, कुछ बहुत सारे इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स जैसे जेंडर, एज, रिलीजन, इनको डिपेंडेंट वेरिएबल के साथ, डिपेंडेंट वेरिएबल मतलब जो फिक्स है, डिपेंडेंट वेरिएबल जो फिक्स है मतलब सुसाइड हमको स्टडी करना है सुसाइड का, तो that is dependent variable, वो फिक्स हो गया। अब सुसाइड को हम अलग-अलग चीजों से कंपेयर कर रहे हैं, सुसाइड को हम जेंडर से कंपेयर कर रहे हैं कि मेल में ज्यादा सुसाइड होता है कि फीमेल में ज्यादा सुसाइड होता है। हम एज से कंपेयर कर रहे हैं उस सुसाइड को कि एज में, कि किस एज ग्रुप के बीच में ज़्यादा सुसाइड हमें देखा, देखने को मिलता है। हम रिलीजन से कंपेयर करेंगे, इन्होंने दुर्खीम ने किया कि कैथोलिक में ज़्यादा सुसाइड रेट पाया जा रहा है कि प्रोटेस्टेंट में ज़्यादा, अ, अ, सुसाइड रेट पाया जा रहा है। तो dependent variable is always fix, dependent variable fix है जैसे सुसाइड, और उसको इंडिपेंडेंट वेरिएबल मतलब कि कभी हम एज के साथ, कभी जेंडर के साथ, कभी रिलीजन के साथ हम उसको कोरिलेट करने की कोशिश कर रहे हैं, दोनों के बीच में, अ, कंपैरेटिव स्टडी करने की, कोरिलेशन देखने की, अ, की कोशिश कर रहे हैं। That study is called multivariate analysis. तो दुर्खीम ने अपने सुसाइड के स्टडी में जो मेथोडोलॉजी अडॉप्ट की वो है multivariate analysis. Please remember this always and always. Okay, multivariate analysis भी आप समझ लिए। आगे बढ़ते हैं, <clears throat> आगे बढ़ते हैं। अब effect of a particular independent variables can be assessed when other variables are kept constant. अब इन्होंने जो देखा, ठीक है, अपनी स्टडी में इन्होंने क्या-क्या देखा, इन्होंने देखा कि males have greater suicidal tendency as compared to female.
फीमेल की तुलना में मेल के पास ज़्यादा, उनकी टेंडेंसी ज़्यादा है सुसाइड करने की। ओके, ये चीज़ देखा। कभी-कभी हो सकता है ये चार पांच पॉइंट दे दे और आपसे पूछे कि, अ, कौन से, अ, Durkheim के कंक्लूजन में था या कौन सा नहीं था, ऐसे भी क्वेश्चंस आ सकता है। सेकंड चीज इन्होंने क्या कंक्लूड किया कि rate of suicide is found more among the bachelors as marriage protect individual against suicide by integrating individual into a stable social relation. इन्होंने बताया कि जो बैचलर्स होते हैं उनमें सुसाइड रेट ज़्यादा देखने को मिलता है comparatively to married person. Married person में सुसाइड रेट क्यों कम देखने को मिलता है? क्योंकि उनके पास बहुत सारी जिम्मेदारी होती है, बहुत सारे उनको रोल्स, अ, प्ले करने होते हैं। फिर कभी अगर रिलेशन कुछ, अ, गड़बड़ होता है तो उनको, अ, उनके पास स्टेबल सोशल रिलेशन है। बैचलर को तो कहा जाता है कि भाई थोड़े अकेले हैं ये और बहुत जिम्मेदारी नहीं है तो उनको कुछ भी एक्शन लेने का होता है तो वो ले लेते हैं। इस टाइप वाला एक उन्होंने, अ, बताया कॉज। फिर under developed countries have less rate of suicide than developed countries. देखिए ये बड़ा अच्छा पॉइंट है कि जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनका जो सुसाइड रेट है वो लेस है कंपैरेटिवली टू डेवलप्ड कंट्रीज। और फोर्थ बताया कि सम कैटेगरी ऑफ, तो यहाँ पर देखिए पावर्टी वाली बात तो खत्म हो गई। अगर पावर्टी कॉज होता, अ, सुसाइड का तो क्या होता, तब तो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज का सुसाइड रेट ज़्यादा होना चाहिए था, पर ऐसा नहीं है। Some categories of people who are men, Christians and unmarried commit more suicide than women, Jews and married group. अब इन्होंने देखिए जेंडर की भी बात देखी, इसी में रिलीजन की भी बात देख ली और इसी में बैचलर और अनमैरिड की भी बात देख ली। तो उन्होंने देखा कि मेन, क्रिश्चियंस और अनमैरिड इनका सुसाइड रेट ज़्यादा है। जो विमेन है, जो ज्यूज है और जो मैरिड ग्रुप्स हैं उनका सुसाइड रेट कम है। ओके, ये कंक्लूजन था। आगे हम बढ़ते हैं, अब आते हैं हम मेन थ्योरी की तरफ। ये तो कंक्लूजन वाला पार्ट रहा, रिसर्च मेथोडोलॉजी वाला पार्ट रहा। हमें मेन कंक्लूजन को भी, मतलब मेन, अब मेन मतलब कहा जाता है ना जब हम लोग डिनर विनर करने जाते हैं तो ऐसे कहते हैं ना कि स्टार्टर ले ले, फिर, अ, फिर मेन कोर्स की तरफ आ जाए, फिर डेजर्ट ले ले। तो स्टार्टर हमारा ये वाला पोर्शन था, अब मेन कोर्स की तरफ आ गए जिसमें हमें टाइप्स ऑफ सुसाइड पढ़ना है। और फिर, अ, हमारा जो डेजर्ट है वो हमारा क्रिटिसिज्म होगा थ्योरी का, ठीक है, ऐसे समझते हैं। Durkheim after analyzing all the facts और statistical data related to suicide cases, he contended that those who have higher tendency of committing suicide are less integrated to society. देखिए अब इन्होंने जो कहा था कि suicide is not a psychological phenomena, it is social, ऐसा कहा था ना, पीछे मैंने पढ़ाया है। इसमें कहा है, आगे चल के कहा है कि जिन लोगों का, जिन लोगों में सुसाइड ज़्यादा हो रही है, जो लोग सुसाइड कर रहे हैं, उसके पीछे कारण क्या है कि उनका समाज से एकीकरण जो है वो कमज़ोर है। मतलब अरे भाई हम लोग तो सोशियोलॉजी वाले ना, रिश्ता समाज से बनाइए, है ना। बहुत आजकल की पीढ़ियां कहती हैं, हमारे भी बहुत सारे सब्सक्राइबर कहते होंगे, नहीं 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 मुझे समाज से क्या मतलब, भाड़ में गया समाज, कहते हैं ना, ऐसे बोलते हैं ना, जैसे पापा मम्मी समझाएंगे, नहीं मुझे आपसे मतलब है, मुझे समाज से मतलब नहीं है। But being a sociologist, being a social science student, हमें सोसाइटी को भी उतना ही इम्पॉर्टेंट मानना चाहिए। और यही बात है जो आजकल बॉलीवुड इंडस्ट्री में सुसाइड के केस हमें देखने को मिले। क्या हुआ, लोगों का अपने सोसाइटी से इंटीग्रेशन जो है वो कमजोर हो रहा है। जो बंधन है, ये बंधन तो प्यार का बंधन है, ये बंधन इसको कमजोर नहीं पड़ने देना है। दुर्खीम यही कहते हैं कि जो सोसाइटी से बॉन्डिंग है वो जब बॉन्डिंग कमजोर पड़ने लग रही है तो सुसाइड रेट बढ़ते जा रहे हैं। ठीक है, इन्होंने इस बंधन को क्या बताया, इस बंधन को इन्होंने दो तरह के बंधन बताए, दो फोर्सेस हैं जो हमें जकड़े रहते हैं। पहला फोर्स ऑफ इंटीग्रेशन, एक तो इंटीग्रेशन का मतलब एकीकरण का जो फोर्स है, और दूसरा फोर्स ऑफ रेगुलेशन जो हमें कंट्रोल करने का फोर्स है। ठीक है, यही दोनों गड़बड़ाएगा तो मामला गया। ठीक है, फोर्स ऑफ इंटीग्रेशन क्या है कि these result into two types of suicide. इस फोर्स ऑफ इंटीग्रेशन में दो तरह के सुसाइड है, एक ओवर इंटीग्रेशन, एक लो इंटीग्रेशन। ठीक है, मतलब भाई बॉन्डिंग है पर बराबर की बॉन्डिंग होनी चाहिए। कहा जाता है ना, कोई चीज अत्यधिक नहीं होनी चाहिए। का एक चीज, एक दोहा है ना कि आ, क्या है याद नहीं आया, कि अति प्रेम से भी दिक्कत होने लगती है ना। आपको कोई बहुत ज़्यादा प्यार करे तो भी दिक्कत, बहुत कम प्यार करे तो भी दिक्कत। हर चीज़ का बैलेंसिंग होना चाहिए लाइफ में, है ना, बिल्कुल लाइफ में होना चाहिए। वही है, ओवर इंटीग्रेशन हो गया। अगर आप समाज से बहुत अधिक जुड़ गए, मतलब मैं सोसाइटी के लिए ये भी कर दूंगा, वो भी कर दूंगा, ऐसे भी कर दूंगा, वैसे भी कर दूंगा, मैं कुछ नहीं हूँ, सब कुछ तो ये समाज है, इसको कहते हैं ओवर इंटीग्रेशन। इसकी वजह से भी सुसाइड होता है, होता है ना। जैसे अभी मान लीजिए कि किसी बात को लेके अनशन हो रही है और एकाएक सरकार बात नहीं मान रही है और एकाएक क्या हुआ, अपने को कोई पेट्रोल छिड़क करके आत्मदाह कर लिया, कर लिया ना, क्योंकि उसका ओवर इंटीग्रेशन है सोसाइटी से। That is altruistic society. And low integration मतलब कि जब आपको, आप सिर्फ अपने को माने, ओहो मैं ही मैं हूं, समाज तो कुछ नहीं है। एक ओवर की बात कर रहा है कि मैं कुछ नहीं, सारा कुछ समाज, और एक लो की बात कर रहा है कि नहीं, कुछ नहीं सोसाइटी, सिर्फ मैं, मैं, वो हो गया ईगोइस्टिक सुसाइड। ओके, ये फोर्स ऑफ इंटीग्रेशन था। बॉन्डिंग जो है, ये हाथ से देखिए, ये जो बॉन्डिंग है, ओवर बॉन्डिंग हो गई तो एल्ट्रुइस्टिक सुसाइड, एकदम से निठल्ला, इधर समाज इधर individual, that is egoistic suicide. Okay, तो ये बैलेंस होना चाहिए, ऐसे प्यार से बंधा होना चाहिए। आता है दूसरा जो बॉन्ड है, फोर्स ऑफ रेगुलेशन, हमें कंट्रोल करने का बॉन्ड, ठीक है। ओवर रेगुलेशन, अब आप ओवर कंट्रोल हो गए, आपको कोई कह रहा है ये करो, ऐसे करो, ऐसे मत करो, यही करना, यही खाना, यही पहनना, यही, यही जाना, ऐसे ही सोना, ऐसे ही रहना, ये क्या हो गया, ओवर रेगुलेशन। इसकी वजह से फैटलिस्टिक सुसाइड होता है, ठीक है। इसको डरखाइम ने नाम दिया फैटलिस्टिक सोसाइटी। और अंडर रेगुलेशन मतलब आपके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है, हैं, मुझे किसी का डर नहीं, मुझे समाज के नियम कानून की का कोई मतलब ही नहीं, under regulation, that is anomic suicide. Okay, ये मैंने एक फ्लो चार्ट में बनाया है और ये जो चार्ट है मैंने नितिन सान वांग, सांगवान की बुक ली है। अब आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे होंगे तो इनकी बुक डेफिनेटली पढ़ते होंगे। ऑलरेडी ये आईएएस ऑफिसर हैं, सोशियोलॉजी जैसे विषय को लेकर के ये आईएएस बने, तो इनकी किताब है। इसमें कलर नहीं दिख रहा है ना, नहीं दिख रहा है, स्कैन में बहुत अच्छे कलर नहीं आए। मैं एक बार यहाँ पर ड्रॉ करके बताऊंगी। देखिए एक, एक ऐसे प्लस जैसा साइन कर लिया गया, ये हो गया, एक तरफ हो गया, उधर जो मैंने दो बॉन्ड बताए थे, एक फोर्स ऑफ रेगुलेशन और एक फोर्स ऑफ इंटीग्रेशन। ये हो गया इंटीग्रेशन इधर इधर हो गया और रेगुलेशन ये ऊपर नीचे हो गया, मतलब ऊपर नीचे रेगुलेशन हो गया और इधर इधर इंटीग्रेशन हो गया। कोई और कलर चूज कर लेते हैं। अब क्या है, ईगोइस्टिक सुसाइड मतलब लो इंटीग्रेशन, जैसा मैंने अभी समझाया। एल्ट्रुइस्टिक सुसाइड मतलब हाई इंटीग्रेशन, फैटलिस्टिक सुसाइड मतलब हाई रेगुलेशन और एनोमिक मतलब लो रेगुलेशन। और बीच में जो ये मैंने लाइन खींची है, ये पूरी चीज हो रही है ट्रेडिशनल सोसाइटी में और ये पूरी चीज हो रही है मॉडर्न सोसाइटी में। मतलब मॉडर्न सोसाइटी में हमें ईगोइस्टिक सोसाइटी और सॉरी ईगोइस्टिक सुसाइड और एनोमिक सुसाइड ज़्यादा दिखते हैं। मतलब कि मॉडर्न सोसाइटी में लो इंटीग्रेशन है, समाज से बहुत ज़्यादा आ, मतलब नहीं है लोगों का, और लो रेगुलेशन भी है, कंट्रोल भी कम है, क्योंकि लोग नॉर्म्स और सोसाइटी के जो नॉर्म्स और वैल्यूज हैं उसको मान ही नहीं रहे। पर इस तरफ देखा जाए जो ट्रेडिशनल सोसाइटी रहती है उसमें क्यों सुसाइड होता है, उसमें हाई रेगुलेशन हो जाता है, ज़्यादा कंट्रोलिंग हो जाती है लोगों पर, और हाई इंटीग्रेशन भी होता है, लोग सोसाइटी से बहुत ज़्यादा बॉन्ड होते हैं। तो इसके मान लीजिए इसके इस तरफ ये वाली पूरी जो है वो ट्रेडिशनल सोसाइटी का है, पूरा ये येलो वाला मैंने किया भी था अलग अलग कलर, और इधर वाला जो है वो देख लेते हैं। ये पूरा ब्लू वाला जो है वो मॉडर्न सोसाइटी का है। क्या मैंने बना दिया, रुकिए कट करके इसको सही करें। यस, ठीक है, समझ में आया। अब हम चारों टाइप्स को अलग-अलग पढ़ेंगे। ओके, अब शुरू करते हैं टाइप्स ऑफ सुसाइड। वैसे मैंने बहुत चीज समझा दिया, मैं इसको रीड करना है और आपको ऑलरेडी समझ में आ गया। तो ईगोइस्टिक सुसाइड शुरू करते हैं, जिसको हिंदी में कहते हैं अहमवादी आत्महत्या। ये क्या है कि मैं, अहम, ये सारी चीजें। According to Durkheim, when a person becomes socially isolated or feels that he has no place in the society, he destroy himself. वो कहते हैं सिर्फ मैं हूँ, मेरा तो इस समाज में कोई स्थान ही नहीं है, मुझे तो कोई मानता ही नहीं है, मुझे तो कोई जानता ही नहीं है, मेरा तो कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। ये वाली जो होती है ये इगोइस्टिक सुसाइड होती है। And this is the suicide of self centred person. जो लोग बहुत सेल्फ सेंटर्ड होते हैं उनके में ये चीजें देखने को मिलती है। तो मेरे बच्चों, मेरे सब्सक्राइबर्स, सेल्फ सेंटर्ड बंद करिए वरना, ठीक है, मस्त रहिए यार। सोसाइटी, समाज में हम रह रहे हैं तो हमें समाज को कुछ तो देना है ना, तो मस्त रहिए, सोसाइटी को भी मानिए, फैमिली को भी मानिए, अपने को भी प्यार करिए, बैलेंस रखिए, है ना। ये तो हमारे जितने सब्सक्राइबर हैं उनको तो दुर्खीम की थ्योरी के जरिए मैं ये कह रही हूँ कि यार क्या भागना सुसाइड की तरफ। आजकल यंग यंग बच्चे ऐसा कांड कर दे रहे हैं या एज वाले लोग भी कर रहे हैं, क्यों ऐसा करना है ना। बहुत स्ट्रगल है लाइफ में, बढ़ जाना है आगे, ऐसे टेंशन थोड़ी ना लेनी है। तो ईगोइस्टिक सुसाइड भी, ईगोइस्टिक नेचर अपने अंदर नहीं लाना है कि सेल्फ सिर्फ अपने बारे में सोचेंगे, मुझे लोगों ने ये नहीं दिया, मुझे लोगों ने वो नहीं, अरे आपने क्या दिया है, पहले आप अपने गिरबान में तो झांक के देखिए। ये ईगोइस्टिक सुसाइड है। ओके, ये करने वाले लोग ज्यादा ऐसे सुसाइड अटेम्प्ट करते हैं। आगे है कि result of low integration of individual in society, समाज में, समाज के साथ इनका लो इंटीग्रेशन होता है। Social bonds becomes weakened and individual feels alienated. जब सामाजिक बंधन कमजोर पड़ने लगते हैं, ये बंधन है, अब ये बंधन कमजोर पड़ने लगेंगे तो ये जो इंडिविजुअल है वो सोचेगा कि मैं तो अकेला रह गया, है ना। According to Durkheim, Protestant Christians have higher rate of egoistic suicide than Catholics as Protestantism gives more freedom to individual. ठीक है, अ, ये जो इन्होंने स्टडी की थी उसमें देखा कि जो प्रोटेस्टेंट रिलीजन है उनके अंदर ईगोइस्टिक सुसाइड ज़्यादा दिख रहा है। क्यों? क्योंकि प्रोटेस्टेंट्स का जब आप पढ़ेंगे लॉजिक, वेबर ने प्रोटेस्टेंट्स रिलीजन में जब उन्होंने अपनी book Protestant ethics and the spirit of capitalism में बात की है, वेबर भी रिलीजन की थ्योरी दिए हैं, तो उसमें उन्होंने बताया कि प्रोटेस्टेंट्स को किस तरह से फ्रीडम है, बहुत फ्रीडम है उनको, कैथोलिक्स बल्कि कंजर्वेटिव है, तो ज़्यादा फ्रीडम की वजह से भी प्रोटेस्टेंट्स जो है वो सुसाइड की तरफ बढ़ रहे हैं। आप देखिए ना, दिल्ली बम्बई में, मैं दिल्ली बम्बई कह करके उनकी तरफ इंगित नहीं कर रही हूँ, पर जो इस तरह के जो मेट्रो सिटीज़ में रहने वाले जो बच्चे हैं, जो बहुत दूर हो गए हैं परिवार से, बहुत अटैच्ड नहीं रह गए अपने फैमिली से, अपने फ्रेंड से, whatever the reason behind that, reason तो बहुत है कि इतना काम का प्रेशर है, अलग अ-, अकेलापन एक है, ये अकेलापन ही जो है वो ईगोइस्टिक सुसाइड का कारण बनता है। Low rates of suicide during the time of war reflect that individuals are more integrated in the wake of external threat. अब क्या है कि, अ, जो वार के समय, युद्ध जब होता है तो उस समय सुसाइड रेट घट जाता है और पीस के समय सुसाइड रेट बढ़ जाता है। ये याद रखिएगा, इन्होंने ये भी कंक्लूजन दिया है। ऐसा क्यों है? क्योंकि, अ, जब वार होती है तो वो अपने बारे में कम सोचते हैं, वो एक्सटर्नल थ्रेट के बारे में कि बाहर से जो आपदा आ रही है उससे हमारा क्या होगा, उसके, अ, चक्कर में, देश को बचाने के चक्कर में वो सुसाइड की तरफ कम ध्यान देते हैं। उन्होंने ऐसे भी स्टैटिस्टिकल एनालिसिस को निकाला है। और जो Durkheim ने वर्ड यूज किया है वो यही यूज किया है कि, अ, why egoistic suicide happens, it is due to incurable weariness and sad depression. ठीक है, ये दो वर्ड बेसिकली Durkheim का ही है, तो ये वर्ड आप याद रख लीजिएगा। ये सब वर्ड यूज करने से आपके जो क्वेश्चंस का, क्वेश्चंस की खूबसूरती होती है ना, वो बहुत बढ़ जाती है। अब देखिए, मैं ऐसे ही आपको लेक्चर देने बैठ गई है ना, अब मैं उसी में काजल लगा लेती, लिपस्टिक लगा लेती, खूब मेकअप कर लेती तो और सुंदर लगती मैं। पर यही है कि आप अपने आंसर को लिखे तो ये सब वर्ड्स यूज़ करें। जैसे ये वर्ड मैंने यूज़ किया कि किस तरह से उन्होंने, अ, ये दो टर्म यूज़ किए हैं कि उनके incurable weariness and sad depressions are the causes of egoistic suicide. Okay, ये हिंदी में मैंने लिखा है, रोक दे रही हूँ एक, अ, मतलब थोड़ी देर के लिए, हिंदी वाले भी आप पढ़ सकते हैं। ओके, आगे सेकंड पढ़ते हैं ऑल्ट्रुइस्टिक सुसाइड। ऑलरेडी मैंने समझा दिया है, ऑल्ट्रुइस्टिक सुसाइड मतलब over integration of an individual, society से ओवर इंटीग्रेशन हो गया। This type of suicide occurs when individuals and groups are too close and intimate. ये जब समूह से ज्यादा जुड़े होते हैं। This kind of suicide result from the over integration of individuals into social proof, जैसे सती सिस्टम, डैनिश वॉरियर्स, ये भी एग्जाम्पल है। सती सिस्टम में भी यही है, वो अपने ग्रुप से ज़्यादा अटैच रहते हैं इसलिए सुसाइड कर लेते हैं। और नाइन बाई इलेवन का या कोई भी जो टेररिस्ट अटैक होता है, देखिए ट्विन टावर पे वो किस तरह से भिड़ गए जा करके, ठीक है, उन्हें पता था ना कि हमें मरना है, है ना। जो टेररिस्ट होते हैं उन्हें तो पता ही रहता है। अभी हाल में ही मैंने वो सूर्यवंशी मूवी देखी, सूर्यवंशी में भी तो यही दिखाया, वो, वो एक था क्या, बिलाल, बिलाल, हाँ बिलाल था, वो किस तरह से अपने आप को पुलिस के सामने गोली मार देता है। उसके पास, उसको पता रहता है, उसको इंस्ट्रक्शन रहता है कि आप जैसे ही पुलिस आपको पकड़ेगी आपको क्या करना है, आपको खुद को मार देना है, क्योंकि इस जो हमारा टेररिस्ट ग्रुप है उसके क्लूज बाहर नहीं जाने चाहिए, उससे ऊपर आपको नहीं है। तो ये फीड है ना कि ओवर और ओवर इंटीग्रेशन है उनका अपने समूह के प्रति। तो ये एग्जाम्पल अच्छा है। आगे आप देख सकते हैं थर्ड जो है सुसाइड का वो है एनमिक सुसाइड। एनमिक सुसाइड, अब ये दूसरा फोर्स आता है, फोर्स ऑफ रेगुलेशन। यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर जो सोशल रेगुलेशंस है, सामाजिक जो नियम कानून है, वो डिसअपियर होने लगते हैं, ठीक है, कम दिखने लगते हैं। People fail to follow the norms and values. जो सोसाइटी के नॉर्म्स हैं, सोसाइटी के वैल्यूज हैं, उसको अब लोग मानना कम कर देते हैं। और अगेन जैसे ईगोइस्टिक में टर्म था, वैसे एनोमिक में टर्म है कि डिस्परेशंस एंड डिजेक्शन देखने को मिलता है। कौन सी सिचुएशन आ जाती है? हताशा या निराशा की सिचुएशन आ जाता है। It is due to certain breakdown of social equilibrium such as suicide after bankrupt और आफ्टर विनिंग अ लॉटरी। इस तरह के जो चीज़ें होती हैं उसमें एनमिक सुसाइड देखने को मिलता है। और एनमिक सुसाइड, एनमिक जो है uh, उसका क्या कहते हैं, उस पर मर्टन ने भी काम किया है। तो आप डेवियंस, डेवियंस में जब आप एनमिक में आप मर्टन की भी थ्योरी को पढ़ेंगे। लास्ट जो सुसाइड का बताया फैटलिस्टिक सुसाइड, जो कि जस्ट एनमिक सुसाइड का उल्टा है। इसमें सोशल जो नॉर्म्स हैं, वैल्यूज हैं, वो बहुत ज़्यादा टाइट रहते हैं। और फैटलिस्टिक सोसाइटी में, सॉरी, जो एनमिक सोसाइटी में नॉर्म्स और वैल्यूज बहुत ढीले पड़ जाते थे, फैटलिस्टिक सोसाइटी में नॉर्म्स और वैल्यूज बहुत ज़्यादा रहते हैं, मतलब over regulation. This type of suicide is due to over regulation in society. When the over regulation of society, when a servant or slave commit suicide. जैसे अंडर द ओवर रेगुलेशन, अगर कहीं पर ओवर रेगुलेशन है तो आप देखे होंगे कि वहाँ के स्लेव सर्वेंट्स भी सुसाइड कर लेते हैं। ये भी एक एग्जाम्पल, इसमें मालिकों के द्वारा ज़्यादा अत्याचार होता है, मतलब ज़्यादा नियम कानून होने लगता है, या किसी किसी घर में पेरेंट्स देखिए अपने बच्चों के साथ ओवर रेगुलेशन करते हैं, तो वहाँ भी बच्चे इस तरह के सुसाइड अटेम्प्ट करते हैं। ये फैटलिस्टिक सुसाइड हो गया।
ठीक है, आगे इसी फैटलिस्टिक सोसाइटी में देखते हैं हम कि oppressions of individuals lead to suffocation and powerlessness. Again Durkheim ने ये टर्म यूज किया इसके लिए कि persons with futures pitilessly blocked and पे, uh, क्या है, patience violently choked by oppressive disciplines are causes to commit suicide. Fatalistic suicide का क्या कॉजेज है, तो इन्होंने बताया पर्सन्स विद फ्यूचर्स मतलब जो भविष्य वाले व्यक्ति होते हैं, पिटिलेसली ब्लॉक्ड जो जिनको निर्दय निर्दयता से आ, मतलब बहुत कठोरता से रोक दिया गया उनका रास्ता किसी भी तरफ बढ़ने के लिए, वायलेंटली चोक मतलब और जो बहुत जुनूनी होते हैं और जिनको दमन के द्वारा मतलब एक जो वायलेंस हिंसा के द्वारा जिनका दमन किया जाता है, ऐसे लोग फैटलिस्टिक सुसाइड में आते हैं। और Durkheim ने कंक्लूजन में कहा कि जो ट्रेडिशनल सोसाइटी, जो मैंने पहले ग्राफ में उधर समझा दिया है कि जो ट्रेडिशनल सोसाइटी है उसमें ऑल्ट्रुइस्टिक और फैटलिस्टिक सुसाइड ज़्यादा होते हैं। क्यों? क्योंकि ओवर रेगुलेशन और ओवर इंटीग्रेशन की वजह से। ओके, अब आगे हमें पढ़ना है क्रिटिसिज्म। अब हम आ गए किस पॉइंट पे, आगे डेजर्ट पे। ठीक है, डेजर्ट तो अच्छा होता है, यहाँ पर थ्योरी Durkheim की थ्योरी का क्रिटिसिज्म किया गया है। क्रिटिसिज्म कुछ मैंने लेके आया है, बहुत एक्सप्लेन नहीं करूंगी क्योंकि ये फैक्ट में भी पूछ दिए जाते हैं। जैसे एक फंक्शनल सोशियोलॉजिस्ट है हेल्प हेल्प वॉश, हो सकता है मैं नहीं सही बोल पा रही हूँ, हेल्प वॉश। हेल्प वॉश ने क्रिटिसाइज किया है कि Durkheim has overestimated the role of religion in the study of suicide by exploring the fact behind the Protestant and Catholic. Durkheim ने रिलीजन को बहुत हद तक ला दिया, ठीक है, रिलीजन को ही कारण बना दिया। प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक्स में जो सुसाइड उन्होंने बताया उसमें उन्होंने सिर्फ रिलीजन को आधार बना दिया है, बल्कि उन्होंने कहा भी कि अर्बन एंड रूरल डिफरेंसेस भी कारण है सुसाइड में, क्योंकि आप देखे हैं कि अर्बन एरियाज में सुसाइड ज़्यादा होते हैं कंपैरेटिवली टू रूरल एरियाज। ये सब फैक्टर को Durkheim ने कंसिडर नहीं किया, ऐसा हेल्प वॉश ने कहा है और ये टर्नर की बुक में दिखता है ये चीज़। ओके, इसी तरह गिब्स एंड मार्टिन है 1964 में, इन्होंने बताया कि जो Durkheim ने सोशल इंटीग्रेशन की बात की है उन्होंने सोशल इंटीग्रेशन को बहुत क्लियर नहीं किया है। ठीक है, बहुत क्लियरली उन्होंने सोशल इंटीग्रेशन क्या है उसको एक्सप्लेन नहीं किया। उसी तरह एलेक्स एंकल्स और जॉनसन का भी है कि इन्होंने भी क्या बताया है कि सिर्फ सोशल फैक्टर को इन्होंने कंसिडर किया है और इंडिविजुअल एक्शंस को कंसिडर नहीं किया है कि सुसाइड जो है वो इंडिविजुअल एक्शन की वजह से भी होता है, सिर्फ सोशल फैक्टर की वजह से नहीं होता है, उसको Durkheim ने एक्सप्लेन नहीं किया है। जे मैक्सवेल और जे मैक्सवेल एटकिंसन इनका भी बहुत दिखना दिखता है क्रिटिसिज्म। डिस्कवरिंग सुसाइड करके इनकी बुक है, उसमें इन्होंने durkheim के, durkheim ने जो ऑफिशियल स्टैटिस्टिक्स लिया उस पर इनका क्रिटिसिज्म है। मैं पूरा डिटेल में नहीं बता रही हूँ आपको। उसी तरह डेविड फ्रेडमैन है, इनका कंसेप्ट आता है इकोलॉजी, इकोलॉजिकल फैलेसी का, प्लीज याद रखिएगा, मैं कट कर दे रही हूँ ताकि आपको ये दिखे। इकोलॉजिकल फैलेसी, ये बहुत क्वेश्चन आता है कि इकोलॉजिकल फैलेसी की क्या बात की, किसने बात किया, पारिस्थितिकीय भ्रम की बात किसने की, डेविड फ्रेडमैन ने। इन्होंने भी बताया कि पर्सनल फिनोमिना को durkheim ने क्रिटिस, को durkheim ने इम्पोर्टेंस नहीं दी है। तो इस तरह से आपने पूरे durkheim के कंसेप्ट को, सुसाइड के कंसेप्ट को अच्छे से समझ लिया। मैं फिर से एक बार ऐसे स्लाइड मतलब कर रही हूँ ताकि आप देख लें कि मैंने किस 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 पॉइंट्स को कवर किया है। होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा ये थ्योरी। और कमेंट करते रहिए, लिखते रहिए। और इस बार एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली सॉरी कि मैंने इतने दिन बाद वीडियो डाला ना, टेन टू ट्वेल्व डेज बाद वीडियो डाला, क्या बताऊँ बहुत काम रहता है। तो बस आते रहेंगे वीडियो। मेरा भाई पहले ही मैंने मोटो बना बताया है कि कुछ यूट्यूब से कमाने वाली तो बात ही नहीं है मेरी, बस मेरे सब्सक्राइबर बढ़ते रहे और मुझे लोग जाने समझे और अपनी टीचर्स को रिस्पेक्ट दे, तो वही मेरे लिए बहुत ज़्यादा है। Thank you to all of you. फिर मैं जल्दी ही नए वीडियो के साथ आप सभी से मिलूंगी। Till then take care, bye bye.